जब भी किसी व्यक्ति को दातों में दर्द होता है तो इसकी नीम चले जाती है इतना ज़्यादा दर्द होता है कि इसके गाल सूझ जाते हैं पूरी तरह से मसूड में सूझेना जाती है सिर में दर्द होने लगता है कान में दर्द होने लगता है और यह दर्द continue बना रहता है अब medicine लेते हैं कुछ टाइम के लिए आपके दात का दर्द ठीक होता है उसके बाद फिरसे आपको दातों में दरद स्वाई से आज मैं आपको होमोपेटिक मैडिसीन बताने वाली हुआ साथ मेस्वाइक आप होमोपेटिक मैडिसीन लेकर दातोका दर्ड केबल पंच में ठीक कर सकते हैं मैम इसम पतिक वर लेनी हैं। वीडियो क्लास्ट में आपको बताएगे ऐसा रचिए आपके दातों में चिपक जाती है या फिर आपके दादों में चिपक जाती है यही खाना चिपक हुआ आपका कई दिनों तक इस्टोर होता जाता है जो एक बेक्टिरिया का रूप ले लेता है इसी करन से आपके दातों में सड़न होने लगते हैं आपके दातों में होल हो जाता है जिससे आप डेंटिस्ट के पास जाते हैं और में मसाला भरवाते हैं कुछ तक वह मसाला रहता है तो फिर से निकल जाता है वह सकता है कि आपके पूरी दात सड़ गये हो आपके पूरी द कि दान्त का रहना बहुत ही दान्त के जांजते हैं सब with टरोके वायदे पया है की शुक्त की मुष्मिकाल नहीं की मैं मेडिस्टते करदे धियता है तो आपके दाइतों सब्सक्राइब पर बूले देगाए एक दम साफ होना चाहिए वस्ट टराइल होना चाहिए एसमें डालेगा जब अपच्छे से भीग जाये कौटन उस मेडिसी से उसी कॉटन को आप अपने दाड में लगा लिए के जब से कम प्लांट एग्हु belum टिंचर को आपको कोटन में डॉल के । में इतानों में लगाना है जिस से आपके दात के कीड़े पुरी तरह से ठीक हो जाएंगे już अगर आप प्रसे ठीक होजाएंगे अब विख्टे के ता संखेंगे अग circuit साथ कि एक तूथ पेस्ट आपको यूज करना है इस तूथ पेस्ट का झ no भ greeted सकते हैं इस sécurité जागया बिशे सथे नौर्मे 민주 एक एक मुझन करना है और रेगलर रेगलर राच प्रुकी है थापिने मेडिसेन, को यूज सकते हैं अपने दाथ हो तो मेरी वीडियो को लाइक जुरूब करेगा वीडियो देख मेरे थाएंक जूब